Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for competitive examinations and I am Piyush. तो आपको पता है भाई यहाँ पर हम DFCCIL exam की preparation कर रहे हैं और मैंने आपका भी कौन सा सेक्शन करा रहा हूँ, history of Indian railway and DFCCIL। इसकी मैं आपको तीन क्लासेस दे चुका हूँ, आज हमारी फोर्थ क्लास है। तो देखते हैं हम क्या क्या करने वाले हैं आज की क्लास में। फटाफट से एक बार स्टार्ट करते हैं, है ना। क्लास नंबर फोर हो गई, चलो ठीक है। देखो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, जो हम आपको देखो मैंने इससे पहले क्लास नंबर थ्री जो कराई हुई है, जिन लोगों ने क्लास नंबर थ्री नहीं देखी है तो पहले जाकर के उस क्लास को देख करके आओ। आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाना, वहाँ पर DFCIL playlist पड़ी होगी, उससे जाकर के क्लास थ्री देखो जिन्होंने नहीं देखी है, ठीक है। जिन्होंने देख रखी है वो अब आगे शुरू करते हैं। तो हमने जैसे कल क्या क्या कवर कर लिया था, DFCCIL के बारे में कवर कर लिया था, क्या D, DFCCIL किस तरीके से बना, क्या क्या ज़रूरत पड़ी, D F C corridor क्या होते हैं, इसके बारे में मैंने आपको बेसिक बता दिया था। अब देखो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज की क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी। पहले तो मैं आपको जो टेक्निकल टर्म्स वगैरह हैं या फिर जो क्वेश्चंस अब आपके सीधे सीधे उठ करके बनेंगे वो क्वेश्चंस मैं आपको क्वेश्चंस के आपको पूरा थ्योरी उसकी कवर करवा दूँगा। बाकी क्वेश्चंस तो आपको पॉइंट वाइज बताता जाऊँगा, फिर मैं एक आध दिन बाद में टेस्ट लूँगा आपका, तो वो क्विज फॉर्मेट में आपका मुझे पता चलेगा कुछ पढ़ भी रहे हो या नहीं पढ़ रहे हो, ठीक है। यहाँ पे आके कि आप बस भागवत जैसी सुनते जा रहे हो, ठीक है। चलो खैर, अब देखो क्या पढ़ेंगे आज की क्लास में हम, जो हमारे टू मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉरिडोर हैं। जैसा कि मैंने आपको कल क्या समझाया था, हमारे टोटल कॉरिडोर कितने हैं, तो हमारे टोटल एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। कितने कॉरिडोर बनने वाले हैं, छह कॉरिडोर हमारे प्रपोज्ड हैं जो कि बनने हैं, क्लियर है। तो इसमें से आपके दो अभी पार्टली ऑपरेशनल, पार्टली ऑपरेशनल मतलब इसमें से थोड़ा थोड़ा सा हिस्सा जो है कुछ कुछ सौ किलोमीटर के आसपास, सौ का गुणांक यानी कि आपका कुछ मल्टीपल ऑफ हंड्रेड किलोमीटर्स में ये आपका ऑपरेशनल है, तो वो भी मैं आपको बताऊँगा। अब हमें इनको ना थोड़ा सा हम अंदर से पढ़ेंगे कि अगर ये वेस्टर्न, अब ये जो, ये जो दो अपने यहाँ पर फ्रेट कॉरिडोर हैं, ये दो ओपन हो गए हैं, थोड़े से यहाँ पे बन चुके हैं, या फिर ये कुछ कुछ जो पोर्शन है इसका पीएम मोदी ने अभी रिसेंटली 2020 के लास्ट में और 2021 में इनको इनॉग्रेट किया हुआ है। तो उन सारी चीज़ों को हम पढ़ेंगे, कहाँ से कहाँ तक बनता है, जो question यहाँ से आपके सारे के सारे बन सकते हैं वो मैं आपको अगेन इस फॉर्मेट में बताऊँगा कि आप कभी नहीं उसको भूलोगे, ठीक है। चलो, और उसके बारे में उसके बाद में आपके ये एक दो कॉरिडोर है, इनके बारे में आपको बस दो तीन बातें देखनी है, वो भी मैं आपको बता दूँगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं फिर आज के सेशन को। समझ में आ गया हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं, क्लियर हुआ। चलो अब एक एक करके हम अपनी चीज़ों को स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं आपको यहीं पर लेके आता हूँ जहाँ पर मैंने आपको कल छोड़ा था। ये देखो, अब मैंने आपको कल एक छोड़ आ, क्या किया था, मैंने इंडिया के मैप में आपको मैंने थोड़ा सा बेसिक बताया था कि जो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल है वो उस तरीके से अपना बनने वाला है। तो अब देखो उसकी बेसिक जो इमेज होगी वो कैसी होगी। यहाँ पर आपका लुधियाना से होते हुए ये इस तरीके से आपका गोल्डन क्वाड्रिलेटरल ऑफ यहाँ पर आपका डेडिकेटेड कॉरिडोर्स जो है बनने वाला है। क्लियर है क्या बनने वाला है, गोल्डन क्वाड्रिलेटरल, ठीक है, G Q of dedicated corridor. तो इसको हम क्या बोलते हैं, जी क्यू डी सी बोलते हैं। इसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मैंने बता दी थी कल ही, कौन कौन से हम यहाँ पे सिटीज को जोड़ने वाले हैं। तो फटाफट से अब आगे आते हैं। ये देखो, अब हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं मेनली वेस्टर्न कॉरिडोर को। ये वाला आपका कौन सा है, वेस्टर्न कॉरिडोर है।
जो वेस्टर्न फ्रेट कॉरिडोर है और आपका इस साइड वाला हो गया ईस्टर्न फ्रेट कॉरिडोर। तो एक एक करके मैं यहाँ पर उठाऊँगा। और हाँ, इन दोनों कॉरिडोर के बीच में ना कुछ टेक्निकल टर्म्स हैं, कुछ टेक्निकल बातें हैं जिनकी आपको, जिनको इनमें ना कुछ थोड़े बहुत डिफरेंसेस भी हैं कि एक कॉरिडोर में ये चीज़ हो रही है, दूसरे कॉरिडोर में दूसरी चीज़ हो रही है, तो वो भी हम यहाँ पर समझेंगे एक एक करके, ठीक है। तीन पार्ट में डिवाइड करूंगा। पहले पार्ट में पढ़ाऊंगा मैं वेस्टर्न कॉरिडोर के बारे में कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। दूसरे पार्ट में पढ़ेंगे हम ईस्टर्न कॉरिडोर के बारे में, मतलब इसी लेक्चर के पार्ट्स बता रहा हूँ, ठीक है, जिससे कि आपके माइंड में क्लैरिटी रहे कि हम पढ़ने क्या-क्या जा रहे हैं। जब माइंड में सारी चीज़ें क्लियर होंगी तभी आप समझ पाओगे, ठीक है। फिर हम पढ़ेंगे वेस्टर्न और ईस्टर्न के बीच में डिफरेंसेस क्या हैं, ठीक है। चलो अब सबसे पहले मैं यहाँ पर आपके लिए स्टार्ट करने जा रहा हूँ western corridor. Western, western corridor जो है अब यहाँ पर हम थोड़ा सा देखते हैं। अब एक एक करके आप सारी की सारी बातों को समझते जाना, ये सब चीज़ें हम यहाँ पर अभी पढ़ेंगे कि कैसे कैसे क्या होगा। चलो अब देखो, तो सबसे पहले यहाँ पर हम वेस्टर्न कॉरिडोर के किसकी बात करेंगे, रूट की बात करेंगे थोड़ा सा अच्छे से। जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं वो मैं आपको सारे यहाँ पे करा देता हूँ, ठीक है। यानी जितनी भी क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं वो हम बड़े आराम से यहाँ पे देखते हैं। थोड़ा सा मैं जूम करूंगा, देखो अब ये जो आपका वेस्टर्न कॉरिडोर है ये कहाँ से शुरू हो रहा है, ये शुरू हो रहा है आपका दादरी से। अब आपको ये पता होना चाहिए कि दादरी ये जो जगह है ना ये कहाँ पर है। तो ये दादरी जगह पड़ती है आपकी कहाँ पर, तो नियर बाई दिल्ली पड़ती है, ठीक है। कहाँ पर है ये आपका नियर बाई दिल्ली, यानी दिल्ली का जो हमारा एरिया है वो जो स्टेशन पड़ेगा दिल्ली में वो कौन सा पड़ेगा, दादरी। और ये जो दादरी जगह है ना, ध्यान से देखो और इसको एक बार नोट डाउन कर लो। और मैं हमेशा बोलता हूँ पेन paper लेके बैठना है तो पेन paper लेके बैठे होगे, उसमें नोट डाउन करो कि दादरी कहाँ पर है। तो ये आपका ग्रेटर नोएडा में पड़ता है, ठीक है, ग्रेटर नोएडा में पड़ता है। और ग्रेटर नोएडा बिल्कुल दिल्ली से चिपका हुआ है, एनसीआर के एरिया में है, पता होगा आपको। तो दादरी जो एरिया है वो है तो यूपी में, लेकिन अगर मैं आपसे बात करूँ ये कनेक्ट किसको कर रहा है, तो दिल्ली को कनेक्ट कर रहा है। तो वेस्टर्न कॉरिडोर कहाँ से शुरू हो गया, ये दादरी से शुरू हो गया है। बात समझ में आ गई है। अब ये दादरी से शुरू हो गया और अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछे यहाँ पर कि जो ईस्टर्न कॉरिडोर है और जो आपका वेस्टर्न कॉरिडोर है ये मिलते कौन से स्टेशन पे हैं, ठीक है, ईस्टर्न और वेस्टर्न कौन से स्टेशन पर मिल रहे हैं, तो इसका आपका नाम क्या हो जाएगा, ये जो खुर्जा स्टेशन दिख रहा है, ठीक है, क्या दिख रहा है यहाँ पर हमको, खुर्जा स्टेशन दिख रहा है ना। तो यहीं पर क्या होते हैं, जो आपका ईस्टर्न कॉरिडोर आ रहा है और यहाँ से, यहाँ से जो आपका वेस्टर्न कॉरिडोर आ रहा है और यहाँ से जो आपका ईस्टर्न कॉरिडोर आ रहा है, ये दोनों मिल जाते हैं। इतनी सी बात क्लियर है, यहाँ से तीन चार क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। समझ में आई यहाँ पर ये चीज। चलो अब यहाँ पर आप आगे देखो, ये पूरा कॉरिडोर जाकर के आपका खत्म कहाँ पर हो रहा है, यहाँ पर देखेंगे। अब यहाँ से ये आपका चला आया, रेवाड़ी से चला आया, फिर ये फुलेरा अजमेर। अब ध्यान देना यहाँ पर ये रेवाड़ी और अजमेर, यहाँ से आप देखना बिल्कुल ध्यान से, ये रेवाड़ी हो गया और ये अजमेर हो गया। अब ये अजमेर का जो स्टेशन है बेसिकली यहाँ पर ये जो आपका, अगर मैं क्लियर नाम की बात करूँ, ये मादर करके आता है ये एरिया, ठीक है, कौन सा, माडर। अब यहाँ पर ये मादर एरिया है और यहाँ पर आपका ये क्या है, रेवाड़ी है। तो ये जो इतना हिस्सा आप देख रहे हो ना, इतना रोड देख रहे हो, ये जो कॉरिडोर इतना सा ये बना हुआ है, एक बार मैं दूसरे कलर से दिखाता हूँ तो ध्यान से देखते जाना आप।
ये देखो, ये वाला जो आपका एरिया है, रेवाड़ी से लेकर के अजमेर में ये जो मदार का एरिया है, इतना एरिया इसका अभी बस यहाँ पे इतना एरिया ऑपरेशनल है। ऑपरेशनल का मतलब समझ रहे हो ना कि मालगाड़ियाँ जो माल ढो रही है ना अभी फिलहाल इस कॉरिडोर में, वो इतने पोर्शन में ही ढो रही हैं। और इसका इनॉग्रेशन जो है अभी ही किया गया है। कल मैंने आपको बताया भी था कि सेवन्थ जनवरी सेवन्थ जनवरी 2021 को जो है इसका इनॉग्रेशन किया। किसने किया? मोदी ने किया, जो हमारे पीएम है मोदी जी, उन्होंने किया हुआ है 2021 में। और ये अभी इतना ही काम कर रहा है। अगर आपसे पूछ ले कि वेस्टर्न कॉरिडोर में कितना हिस्सा अभी ऑपरेशनल है, तो क्या बताओगे? रेवाड़ी से लेकर के अजमेर का जो मदार वाला स्टेशन है वो अभी हमारा वर्किंग है। क्लियर हो गई इतनी सी बात? क्लियर है ना? चलो अब यहाँ पर मैं आपसे बात करूँगा भाई, ठीक है, अजमेर से होता हुआ ये मारवाड़ पालनपुर होता हुआ ये कहाँ पर एंड हो रहा है? देखो जेएनपीटी में एंड हो रहा है। तो अब आपको थोड़ी सी इंफॉर्मेशन इसके बारे में पता होनी चाहिए कि भाई जेएनपीटी जो है कैसा क्या आपका एरिया है। तो जेएनपीटी आपका पड़ता है नवी मुंबई में, ठीक है। जो आपका जेएनपीटी का स्टेशन है ये नवी मुंबई में पड़ता है। तो question आपसे ये भी पूछा जा सकता है वेस्टर्न जो आपका कॉरिडोर है वो कहाँ से शुरू होता है, कहाँ पर खत्म होता है। अब आपको ये बात क्लियर हो गई होगी कहाँ से शुरू हुआ, बताओ फटाफट से। ये आपका या तो ऑप्शन में आपको दिल्ली दिखेगा या फिर आपको यहाँ पर यूपी दिखेगा, क्योंकि मैंने आपको बताया स्टेशन जो आपका है बेसिकली वो आपका यूपी में पड़ता है, लेकिन एनसीआर का एरिया तो दिल्ली एनसीआर उसको बोलते हैं। क्लियर हो गई बात, यहाँ तक समझ आया? तो दिल्ली में आपको मैंने अभी क्या नाम बताया था, कहाँ से शुरू होता है, फटाफट से बता दो एक बार। चलो ये आप मुझे अब कमेंट करोगे कहाँ से शुरू होता है, ठीक है, दादरी से शुरू होता है, इतनी सी बात तो पता होगी सभी को। अब ये दादरी से शुरू होके कहाँ तक जाता है, तो ये पूरा जाता है आपका जेएनपीटी तक, ठीक है, वेस्टर्न कॉरिडोर। जेएनपीटी आपका कहाँ पर है, तो नवी मुंबई में है। इतनी सी बात क्लियर हुई। और अगर मैं आपसे पूछ लूं ये जो पूरा का पूरा ये कितने किलोमीटर का है, तो ये पूरा है आपका 1503 किलोमीटर का। पूरा कितना है, 1503 किलोमीटर का है। कहीं कहीं पे आपको 1483 भी मिलेगा, तो ये भी टिक कर सकते हो, ये भी कर सकते हो। ये बीस का, बीच का जो 20 किलोमीटर है वो आपका एरिया बीच बीच में इंक्लूड कर लिया जाता है। कहीं कुछ लोग उसको इंक्लूड करते हैं, कुछ नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये नवी मुंबई हो गया। अब यहाँ पर एक चीज अगर आपसे पूछ ले ऑपरेशनल कितना है, यानी कि अभी हम काम में कितना एरिया ले रहे हैं बीच का, तो आ जाओ फटाफट से यहाँ पर। मैंने आपको क्या बताया, रेवाड़ी से लेकर के अजमेर में क्या बताया था मैंने आपको, मदार है उसका जो ऑपरेशनल एरिया है, दिखाया था ना अभी मैप में, इसलिए मैं आपको मैप वगैरह लेके आ रहा हूँ, नहीं तो मैं यहाँ पे ना आपको रट्टा भी दिखा सकता हूँ, बस question के नाम पे रट्टा करा दूँगा कि भाई ऐसे ऐसे याद कर लो, ये याद कर लो। लेकिन जब आप यहाँ पे मैप में देख रहे हो सारी की सारी चीजें आपके माइंड में अब घुस रही होंगी, है ना, घुस रही नहीं घुस रही भाई, फटाफट से बोला, अब ये भूल पाओगे क्या कभी? कभी नहीं भूल पाओगे वेस्टर्न कॉरिडोर के बारे में, बिल्कुल दिमाग में अब आपके छप गया होगा कल की अगर जिन लोगों ने क्लास करी है और ये वाली कर रहे हो। अब देखो अगर मैं आपसे बात करूँ कितने सेक्शन में है, ठीक है, वेस्टर्न कॉरिडोर के बारे में बेसिक बात पता चल गई, कहाँ से शुरू कहाँ खत्म, कितना ऑपरेशनल है। अब अगर बात मैं आपसे करूँ कितने सेक्शन है इस कॉरिडोर में, तो 1 2 3 4 5 आपके 4 5 जो है यहाँ पर सेक्शन है। ये बस नाम ध्यान में रख लेना, और बाकी आपका यहाँ पे ये वाला जो ऑपरेशनल वाला एरिया है ये चीज आप ध्यान में रखेंगे। अब देखो ये जो है आपका कंप्लीशन की डेट मार्च 2021 है इसकी, लेकिन अब ये जो है पार्टली ऑपरेशनल चल चुका है ये आपका। तो यहाँ पर आपको बस इतना ध्यान में रखना है। अब देखो दूसरी चीज, ये 1503 किलोमीटर का है टोटल, जैसा मैंने आपको ऊपर बताया कहीं कहीं आपको 1483 भी मिलेगा, तो एग्जाम में या तो आपको 1483 लिख के मिलेगा या 1503, लेकिन करेक्ट आपका 1503, 1504 ही है। क्लियर है? तो अगर आपको एग्जाम में ये वाला ऑप्शन ना देखिए 1504 वाला, तो 1483 लगा देना, कोई दिक्कत नहीं है। बात समझ गए? चलो अब यहाँ पर आप नेक्स्ट वाली चीज देखो। अब यहाँ पर हुआ क्या, जब ये कॉरिडोर बनाया जा रहा था तो मैंने आपको बताया ये इस तरीके से कॉरिडोर बन रहा है आपका, ठीक है ना। यहाँ पर आपका क्या है, दादरी का एरिया हो गया, क्लियर है। तो अब यहाँ पर हुआ क्या कि दादरी से लेकर के जो आपका रेवाड़ी, रेवाड़ी से लेकर के जो दादरी वाला एरिया है, यहाँ पर आपका रेवाड़ी है, क्लियर है। तो रेवाड़ी से लेकर के जो दादरी वाली लाइन है ना, ये वाली जो लाइन है, ध्यान से समझना थोड़ी सी इस बात को, यहाँ से ये वाली जो लाइन है ये आपकी पूरी की पूरी एक नई लाइन बिछाई गई है, ठीक है। नई लाइन का मतलब क्या होता है इसको थोड़ा समझना। जैसे यहाँ पे आपके कुछ जो एरियाज है, आपको पता है अपनी ट्रेन का जो पूरा का पूरा ट्रेन के ट्रैक्स बिछे हुए हैं वो आपके हर जगह बिछे हुए हैं, पूरे ऑल इंडिया उससे कवर है, ठीक है। तो ये जो आपके ट्रैक बिछाए जा रहे हैं अब यहाँ पे इस कॉरिडोर के, यानी कि वेस्टर्न कॉरिडोर के जो ट्रैक बिछाए जा रहे हैं वो ना पैसेंजर जो ट्रेन के कॉरिडोर्स के जो वहाँ पर ट्रैक बिछे हुए हैं उसके पैरेलल ही बिछे हैं, बाकी ये जो दूर हैं उसके काफ़ी, लेकिन उसके पैरेलल में ही चल रहे हैं। लेकिन ये जो रेवाड़ी से लेकर के दादरी वाला हिस्सा हो गया और खुर्जा, खुर्जा में आपका क्या है मैंने बताया, खुर्जा में आपका ईस्टर्न और वेस्टर्न वाले जो कॉरिडोर है वो मिल जाते हैं। तो ये वाला जो हिस्सा है इसके लिए भी हमने बिल्कुल नई लाइन बिछाई हुई है, यानी कि यहाँ पे पहले से कोई पैसेंजर ट्रेन की लाइन ही नहीं थी, ठीक है। तो रेवाड़ी से दादरी तक आपका बिल्कुल नई लाइन बिछी है, फिर ये दादरी से खुर्जा के लिए, ठीक है। तो ये बिल्कुल नई लाइन है, किसी के पैरेलल नहीं है, क्लियर है। और अगर आपसे पूछा जाए कि आपका, अ, ये जो है बाकी का पूरा जो, अ, वेस्टर्न कॉरिडोर है ये पूरा का पूरा फिर अपना पैसेंजर ट्रेन का जो रास्ता है उसके पैरेलल बिछा हुआ है। बात समझ में आ गई इतनी सी बात। अब आपसे अगर पूछ ले कि भाई जो बिल्कुल नई नई हमने बिछाई लाइन वो कौन सी बिछाई है, रेवाड़ी से लेकर के खुर्जा तक की या फिर दादरी तक की। समझ में आया इतनी सी बात आपको? चलिए अब आपसे यहाँ पर वेस्टर्न कॉरिडोर से और क्या question बन सकता है कि ये जो पूरा का पूरा आपका वेस्टर्न कॉरिडोर चला जा रहा है, ये वेस्टर्न कॉरिडोर कितने स्टेट से होकर के जाता है, कितने स्टेट्स को कवर करता है, ये आपको यहाँ पर अब पता होना चाहिए, ठीक है। इस पोजीशन में आप आ गए हो, मैंने आपको पूरा वेस्टर्न कॉरिडोर ना अब आपके माइंड में छप चुका होगा अगर आप बिल्कुल जिस तरीके से मैंने बताया उस तरीके से पढ़ रहे हो, ठीक है। ईमानदारी से कमेंट करना, छप गया कि नहीं छप गया, ठीक है। चलो अब अगर मैं बात करूं कितने स्टेट से पास होता है, तो टोटल 5 स्टेट से आपका ये जो वेस्टर्न कॉरिडोर है ये पास होता है। मैंने आपको क्या बताया, देखो ये आपका एक तो खुर्जा में जाके मिलता है, ठीक है। खुर्जा में आपका ये बेसिकली हरियाणा का एरिया हो गया, तो हरियाणा का स्टेट हो गया, ठीक है। फिर आपका आ जाता है कौन सा, राजस्थान।
कौन सा स्टेट आ जाता है? राजस्थान आ जाता है। फिर आपका एक स्टेट हो जाता है गुजरात, क्लियर है? गुजरात वाला एरिया कवर कर लेगा। मैंने आपको क्या बताया था, यूपी से स्टार्ट होता है। मैंने अभी आपको बताया था ना, वो जो एरिया है आपका जहाँ से स्टार्टिंग होती है हमारी इस वेस्टर्न कॉरिडोर की, कहाँ से स्टार्टिंग होती है भाई? ये होती है आपके दादरी से। और दादरी मैंने आपको क्या बताया था, कहाँ पे? ग्रेटर नोएडा में है। ग्रेटर नोएडा एनसीआर में आता है, लेकिन दिल्ली एनसीआर में, लेकिन उसका एरिया यूपी में ही है। क्लियर है? ये चीज़ ध्यान में रखना। बहुत सारे लोगों को इसमें कंफ्यूजन है कि ग्रेटर नोएडा या फिर जो नोएडा है वो यूपी में है कि दिल्ली में है। ये एनसीआर का एरिया है, लेकिन है ये यूपी में। चलो आपका फिर अगर मैं चौथे स्टेट की बात करूं तो चौथा स्टेट कौन सा हो जाएगा? महाराष्ट्र को भी तो कवर करेगा गुजरात और राजस्थान के आगे चल के, ठीक है, क्योंकि महाराष्ट्र में तो ये वाला अपना वेस्टर्न कॉरिडोर खत्म हो रहा है। हो रहा कि नहीं हो रहा? बोलो हाँ। तो बस ये हमारे कितने कॉरिडोर बना लिए हम, ये कितने स्टेट हमने कवर कर लिए? पांच स्टेट कवर कर लिए वेस्टर्न कॉरिडोर के अंतर्गत। समझ में आया? एक बार मैं आपको मैप भी दिखा देता हूँ फिर से, आपके माइंड में अब और चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। ये देखो यहाँ पे ये आपका यूपी से चला आया, यूपी से ये आपका दादरी वाला एरिया हो गया, देख रहे हो ना ध्यान से। फिर ये दादरी से होते हुए आपका यहाँ पे ये हरियाणा का एरिया हो जाएगा, दिल्ली से जब आगे चलेगा आपका। फिर यहाँ पे आपको मिल जाएगा राजस्थान, फिर ये गुजरात, यहाँ पे देखो गुजरात का एरिया मिल गया। फिर यहाँ से आपका महाराष्ट्र में आकर के ये जेपीएमटी का मैंने बताया, जेपीएमटी जे सॉरी जेएनपीटी, ये आपका नवी मुंबई में है और ये यहाँ पे आके खत्म हो जाएगा। क्लियर है? वेस्टर्न कॉरिडोर का पूरा का पूरा रास्ता आपको क्लियर हो गया नहीं हो गया? सब कुछ क्लियर है? चलो अब इसके बारे में और तीन चार बातें समझते हैं जो आपके क्वेश्चंस आ सकते हैं एग्जाम में, ठीक है, आ क्या सकते हैं, वो आएंगे ही आएंगे। अब देखो हुआ क्या, अगर आपसे question पूछ ले इसके, अब देखो ये मैंने आपको बताया करंट अफेयर से भी इसके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो जितना भी करंट अफेयर अब इसका 2018 से लेकर के 21 के बीच में बना हुआ है, किसका भाई, जो आपके वेस्टर्न कॉरिडोर हो गए, वो भी मैं आपको अब यहाँ पर बता देता हूँ, ठीक है, क्योंकि हम साथ के साथ सारी चीजें करके चलेंगे, ये मैं आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी। तो अगर आपसे ये पूछ ले कि वेस्टर्न कॉरिडोर में सबसे पहला यानी कि फर्स्ट जो है आपका क्या किया जाए, फर्स्ट टेस्टिंग, फर्स्ट टेस्टिंग जो है इस फ्रेट कॉरिडोर की कौन से ईयर में की गई या फिर कब की गई, तो आपको पता होना चाहिए भाई अगस्त 2018 में जो है सबसे पहली यहाँ पर टेस्टिंग की गई थी। और वो जो रूट है वो रूट भी आपको पता होना चाहिए कौन से रूट के बीच में की गई थी। ये न्यू अटेली, न्यू अटेली से लेकर के आपका जो एरिया ये पड़ता है न्यू फुलेरा स्टेशन, ठीक है। अच्छा ये देख रहे हो न्यू न्यू यहाँ पे लगा हुआ है, ये मैंने आपको बेसिकली पता है ना कि ये जो पूरी की पूरी लाइन जा रही है। अब देखो थोड़ा सा एक चीज और समझाता हूँ, ये मैंने आपको बताया ये जो है पैसेंजर ट्रेन की अपनी रूट, जो पैसेंजर ट्रेन की पटरी बिछी हुई है, जो रेलवे लाइन है, उसके बिल्कुल पैरेलल में ही इन्होंने कॉरिडोर बनाया हुआ है। जो न्यू लाइन बिछी है वो कहाँ से है, रेवाड़ी से लेकर के दादरी और खुर्जा वाला एरिया है। तो ये जब हमने इसके पैरेलल में ही बना दिया ना, तो जैसे अगर यहाँ पर स्टेशन लेट से फुलेरा है, ये आपका फुलेरा स्टेशन पड़ रहा है अपनी पैसेंजर ट्रेन के लिए, तो इन्होंने यहाँ पर जो इसका स्टेशन कॉरिडोर में अपना पड़ रहा है ना, उसका नाम रख दिया न्यू फुलेरा। क्लियर है? तो ये चीज आप यहाँ पर ध्यान में रखना कि स्टेशन वही है, बस हर स्टेशन के साथ में न्यू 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 लगा दिया इन्होंने, बिल्कुल उसके पैरेलल में ही कॉरिडोर बना दिया है।
बात समझ में आ रही है ना मेरी? तो ये question भी आपसे पूछा जा सकता है। बाकी आपको अंडरस्टैंडिंग कितनी ज्यादा होती जा रही है आपके माइंड में उतना ही ज्यादा सेव होता जाएगा, आपको रटना नहीं पड़ेगा। बात समझ रहा बात समझ में आ रही है मेरी? किसी के दिमाग में आ रही है कि नहीं आ रही है चीज? चलो खैर, तो अब देखो यहाँ पे आपका पहली वाली जो हमने टेस्टिंग कराई फ्रेट ट्रेन की, वो कराई न्यू अटेली से न्यू फुलेरा अगस्त 2018 में। कितने कितने किलोमीटर हमने चलवाया था ये पहले वाले इसको फ्रेट को, तो ये 190 किलोमीटर चलवाया था। फिर इसमें दूसरी टेस्टिंग करी गई थी दिसंबर 2018 में। अब ये दिसंबर 2018 वाली जो टेस्टिंग की गई थी ये इंपॉर्टेंट थी क्योंकि ये किस किस के बीच में कराई गई, तो ये रेवाड़ी रेवाड़ी और मडार वाला एरिया जो कि अभी आपका ऑपरेशनल है, यानी कि जिसे मोदी जी ने अभी इनॉग्रेट कर दिया है। और ये जो मडार वाला एरिया है कहाँ पड़ता है, ये अजमेर में पड़ता है। अजमेर कहाँ है? राजस्थान में, इतनी बात तो पता होगी। अच्छा रेवाड़ी कहाँ पर है ये तो सबको पता है ना, रेवाड़ी कहाँ है? चलो कमेंट करके बताओ ये आप मुझे, ठीक है। ये चीज़ आप ही के ऊपर छोड़ रहा हूँ, कमेंट करके बताओ रेवाड़ी कहाँ है। अब ये रेवाड़ी से लेकर के मडार वाला एरिया कितने किलोमीटर का था, तो ये था आपका 306 किलोमीटर का, और ये ऑपरेशनल है अभी। इसकी तो आप बिल्कुल लेंथ को ध्यान में रख लो। अभी जो आपका ऑपरेशनल एरिया है, अगर आपसे पूछ ले कि वेस्टर्न कॉरिडोर में कितना एरिया अभी ऑपरेशनल है, तो 306 किलोमीटर का एरिया अभी वेस्टर्न कॉरिडोर में ऑपरेशनल है, जिसका नाम क्या है, रेवाड़ी टू मडार आपका जो लाइन है ये, ठीक है। क्लियर हुई इतनी सी बात? फटाफट से हाँ बोलो। तो ये तो हो गया आपका पूरा का पूरा वेस्टर्न कॉरिडोर से रिलेटेड आपका जितना रूट है, जितनी बातें हैं, सब I hope की समझ में आ गई होंगी, बिल्कुल दिमाग में छप गया होगा अब तो वेस्टर्न कॉरिडोर, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। क्लियर हुआ वेस्टर्न कॉरिडोर सबको? अब मैं इसके बारे में, वेस्टर्न कॉरिडोर के बारे में, ये तो आपका रूट हो गया, अब मुझे इसके बारे में आपको कुछ इंपॉर्टेंट जो है टेक्निकल टर्म्स बताने हैं, कुछ चीज़ें बतानी है जहां से भी आपके क्वेश्चंस आ सकते हैं, तो ध्यान से देखना आप कि वेस्टर्न कॉरिडोर आपका जो है पूरा का पूरा इलेक्ट्रीफाइड है। क्या है आपका वेस्टर्न कॉरिडोर? पूरा का पूरा इलेक्ट्रीफाइड है, वो भी डबल लाइन में, इलेक्ट्रीफाइड डबल लाइन। अब ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको लग रहा होगा सर चलो ठीक है, ये तो आपने कल भी बताया था, हमें तो लल्लू पंजू सी चीज़ लग रही है, क्यों इतना हमें स्ट्रेस दिया जा रहा है इस चीज़ के ऊपर। इसको बिल्कुल ध्यान में रखना, अगले 10-15 मिनट के बाद आपके बहुत काम आएगी, ठीक है, आपको समझ आएगा मैंने ये लाइन क्यों लिखवाई थी अलग से। क्लियर है? चलो फिर अगर मैं आपसे इसकी एक और खासियत की बात करूं, इसका जो आपका रेलवे ट्रैक बिछाया जा रहा है ना, इसका जो आपका क्या बिछाया जा रहा है, रेलवे ट्रैक बिछाया जा रहा है, इसकी जो एक्सल एक्सल पावर है, ठीक है, इसकी जो एक्सल पावर है वो पता कितनी है, तो ये है आपकी 32.5 टन की। जबकि जो आपका एवरेज बिछाया, मतलब जैसे जो अपनी ऑर्डिनरी ट्रेन्स होती है ना, उनके जो एक्सल की पावर होती है वो होती है आपका अराउंड 25 टन, ठीक है। तो इससे 7.5 टन जो है एक्सल लोड इसका ज़्यादा है। ये बेसिकली एक्सल लोड या फिर आप इसे पावर ही बोल सकते हो, ये इतना ज़्यादा लोड जिसका जो ट्रैक है वो ले सकता है। बात समझ में आ गई क्या? और जो रेल है वो कितने मीटर लंबी है, तो 250 मीटर लंबी जो है इसकी रेल है। क्लियर है? ये चीज़ भी आप देख लो यहाँ पे। बाई चांस अगर ऐसे वैसे ये रेल का question पूछेगा नहीं कितने मीटर की है, तब भी मैं तो सारी चीज़ें कवर आपको करवाता जा रहा हूँ, question फिर आपका कहीं से भी आ जाए टेंशन ही नहीं लेनी फिर। क्लियर है?
अच्छा, अब एक चीज़ और, अगर आपसे एक बेसिक सा question पूछ ले कि इन जो ये डी एफ सीज बनाए जा रहे हैं दोनों, मतलब सारे के सारे जो डी एफ सी बनाए जा रहे हैं उसमें हम कैसे गॉज का यूज़ कर रहे हैं, तो उसमें जो है हम ब्रॉड गॉज का यूज़ कर रहे हैं। किसका यूज़ कर रहे हैं? ब्रॉड गॉज का यूज़ कर रहे हैं। ये चीज़ सभी लोग ध्यान में रखना, क्लियर है। अब जिन लोगों को नहीं पता है कि ब्रॉड गॉज क्या होता है, तो चलो एक बार मैं इसको बता देता हूँ, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट टर्म है। तो ब्रॉड गॉज बेसिकली आपका जो दो ट्रैक के बीच में लेंथ होती है, कहाँ है भाई जगह भी तो मुझे दिख नहीं रही है लिखने की, आ, देखो यहाँ पर बताता हूँ। तो बेसिकली आपका अगर मैं बात करूँ ब्रॉड गॉज, गॉज क्या होता है, पहले तो आप गॉज समझो। ये जो गॉज होता है ना, ये दो ट्रैक के बीच की जो दूरी होती है उसको बोलते हैं, ठीक है। तो अगर मैंने आपसे बोला ब्रॉड गॉज है तो ये दूरी ध्यान में रखना, ये question पूछा जा सकता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट question है, क्योंकि इसकी जो लेंथ होती है ब्रॉड गॉज की, यहाँ पर मैं बीजी लिख रहा हूँ, बीजी का मतलब क्या है, ब्रॉड गॉज है। ब्रॉड गॉज की लेंथ होती है फाइव फीट और सिक्स इंचेस। कितनी होती है? फाइव फीट सिक्स इंचेस, ध्यान में रखना ये। अगर मैं आपसे बात करूं ये ब्रॉड गॉज है तो फिर जो नॉर्मल जो नॉर्मल गॉज होती है उसे हम स्टैंडर्ड गॉज बोलते हैं, ठीक है, जिसमें हमारी अभी भारतीय रेलवे की पटरियां चलती हैं। तो वो जो उसके बीच में डिस्टेंस होती है ना, वो होती है four feet eight and half inches की, ठीक है। तो हमने अब जो ये कॉरिडोर बनाया है अपना, इसकी हमने कितनी यहाँ पर गॉज रखी है, फाइव फीट सिक्स इंचेस की, तो हमने बोल दिया कि भाई ये ब्रॉड गॉज है, क्लियर है। तो ये चीज़ आप यहाँ पर ध्यान में रखोगे। अब मैं ऐसे जो टेक्निकल टर्म्स आए हैं ना, अब वो भी मैं आपको ऐसे टाइम टू टाइम एक्सप्लेन करता चलूंगा। इसी तरीके से अब हम आ जाते हैं ईस्टर्न कॉरिडोर पे। वेस्टर्न कॉरिडोर आपका पूरा खत्म हो गया है, I hope कि आपको क्लियर हो गई होंगी सारी की सारी चीज़ें। कोई डाउट आपका वेस्टर्न कॉरिडोर में हो तो नीचे कमेंट करके बताओ। और इसमें जितने पॉइंट्स बताए हैं अपने आप से नोट में अपने नोट्स बनाओ यार। नोट्स आप अगर नहीं बनाओगे ना तो आपको exam में जाके हेल्प मिलेगी नहीं। पीडीएफ में कुछ भले कितनी भी पीडीएफ दे दूँ ना आपको, आपके पास अगर खुद के बनाए हुए शॉर्ट नोट्स नहीं है तो आप उस exam में मतलब परफॉर्म अच्छा कर नहीं पाओगे। ये मेरा एक्सपीरियंस है, ठीक है। बाकी देखो ये सारी की सारी चीज़ें आपने देख ली हैं तो बढ़िया। फिर अब आते हैं यहाँ पर हम किसके ऊपर, ईस्टर्न कॉरिडोर के ऊपर आते हैं अपने, ठीक है। ये हो गया अपना ईस्टर्न कॉरिडोर। एक बार हम वो वाला मैप भी देखेंगे जो मैं आपको स्टार्टिंग से दिखा रहा हूँ, सो that आपकी इससे थोड़ी सी फैमिलियरिटी बढ़ जाए। अब देखो ये जो आपका वेस्टर्न कॉरिडोर है वो थोड़ा छोटा है as compare to eastern corridor, ये तो मैं आपको कल भी बता चुका हूँ, क्योंकि देखो ये छुटकू सा यहाँ पे है, लेकिन जबकि ये देखो लुधियाना से स्टार्ट हो रहा है। तो अब बात करते हैं ईस्टर्न कॉरिडोर की, इसी तरीके से पूरा का पूरा समझेंगे, टेक्निकल टर्म भी इसमें समझेंगे। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट मैं आपको इसमें यह भी बताने वाला हूं कि ईस्टर्न कॉरिडोर में ना बहुत बड़ी एक थोड़ी छोटी मोटी खामी है, वो खामी क्या है और वेस्टर्न कॉरिडोर क्यों इससे थोड़ा सा ज्यादा सुपीरियर है as compare to eastern corridor, और ये question पूछे जाने की संभावना बहुत ज्यादा है, ठीक है। तो ये वाली चीज भी समझेंगे अभी। चलो अब देखो यहाँ पे फटाफट से ईस्टर्न कॉरिडोर। तो अब देखो इसकी यहाँ पर शुरुआत कहाँ से हो रही है, तो ये लुधियाना से शुरू हो रहा है। लुधियाना आपका कहाँ पर है पता है ना सभी को? सबसे पहले तो ये देखो कहाँ से शुरू हो रहा है, लुधियाना से शुरू हुआ और फिर ये यहाँ पर आया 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 और ये खुर्जा में कहाँ किससे मिल गया बताओ जल्दी से, वेस्टर्न कॉरिडोर से मिल गया कि नहीं मिल गया? तो भाई इसकी भेंट हो गई वेस्टर्न कॉरिडोर से। अब ये आगे चला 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 और ये कहाँ पहुंचा, डंकोनी में पहुंचा। अब ये डंकोनी कहाँ पर है, चलो एक बार इसको भी मैं आपको बता देता हूँ लिख करके।
डंकुनी आपका पड़ता है कोलकाता के पास, ठीक है, कोलकाता के पास, कोलकाता और हावड़ा का जो शहर हो गया आपका, ठीक है, कोलकाता हावड़ा के पास पड़ता है और ये आपका वेस्ट बंगाल हो गया, ठीक है। तो ये क्लियरली आपका देखो पंजाब से शुरू हुआ और जाकर के वेस्ट बंगाल में खत्म हो रहा है। बात इतनी सी क्लियर। अब यहाँ पर ना मुद्दे की बात क्या है, जो आपसे question पूछा जाएगा वो ये पूछा जाएगा कि यहाँ पर ईस्टर्न कॉरिडोर में ना एक दिक्कत है। ये लुधियाना से लेकर के जो खुर्जा वाला आपको रूट दिख रहा है ना, चलो इसको हम अलग से देखते हैं, ईस्टर्न कॉरिडोर का मैप अलग से देखते हैं, थोड़ा खिचपिच हो गया वहां पे। अब मामला हमने यहाँ पे देखा, ये आपका लुधियाना पंजाब से शुरू हुआ और यहाँ पर हम चले आए, चलो ठीक है, खुर्जा में पहुंच गए, ठीक है। खुर्जा में यहाँ तक कि ये जो लाइन बिछी हुई है ना, ये वाली लाइन अभी मैंने आपको ऊपर वेस्टर्न कॉरिडोर में एक चीज बताई थी, अगर आपको याद हो, ध्यान से आपने सुनी हो, तो मैंने आपसे बोला था कि ये जो वेस्टर्न कॉरिडोर है वो कैसा है, आपका इलेक्ट्रीफाइड है। क्या है? इलेक्ट्रीफाइड है, और ये डबल है, डबल इलेक्ट्रीफाइड है, यानी कि उसमें दो आपके जो है रास्ते जा रहे होंगे, दो ट्रैक जा रहे होंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आप अगर देखोगे, ये जो पंजाब से लेकर के यूपी वाला ये जितना रास्ता है, पंजाब से लेकर के यूपी का जो खुर्जा पार्ट है, खुर्जा अच्छा यूपी में है, ये तो सबको पता होना चाहिए, वो question आपसे पूछा जाएगा ये, क्योंकि खुर्जा वाला पोर्शन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। खुर्जा में आपका ईस्टर्न और वेस्टर्न दोनों मिले रहे हैं एक साथ। तो ये क्या है, बेसिकली सिंगल लाइन है। पंजाब के आपके लुधियाना से लेकर के यूपी के खुर्जा तक ये सिंगल लाइन है। कैसा है भाई? सिंगल लाइन है। अब सिंगल लाइन क्यों बनाया? क्योंकि यहाँ पर ना स्पेस की बहुत कमी थी, जगह की बहुत कमी थी, ठीक है, इस वजह से इन्हें सिंगल लाइन ही बना, बनाना पड़ा, डबल लाइन है नहीं, क्योंकि ये बेसिकली आपको पता है, मैंने बताया ये एक तो आपका ब्रॉड गॉज है, तो उसके लिए जगह बहुत ज़्यादा चाहिए ब्रॉड गॉज बनाने के लिए, ठीक है, तो ये सिंगल लाइन ही बना पाए, जगह की बहुत कमी थी यहाँ पे। तो इस वजह से ये चीज़ ध्यान में रखना कि ईस्टर्न कॉरिडोर में लुधियाना से लेकर के खुर्जा वाला एरिया कैसा है, सिंगल लाइन है। मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ, याद हो जाए, आपकी मेमोरी में फिट हो जाए, ठीक है, क्लास में ही सारी चीज़ें करके जानी है क्योंकि। चलो फिर अब हम यहाँ पे आगे बढ़े खुर्जा से, तो खुर्जा से आगे बढ़े हम कहाँ तक पहुंच जाएंगे? खुर्जा से, खुर्जा से हम पहुंच जाएंगे यहाँ पे डंकुनी तक, ठीक है, कहाँ पहुंचेंगे? डंकुनी तक। तो कितने स्टेट हमने कवर कर लिए इस ईस्टर्न कॉरिडोर में? तो चलो भाई यहीं पर मैप में देख लेते हैं कौन कौन से स्टेट हमने कवर कर लिए। अब जिन लोगों ने यहाँ पे ऑब्जर्व कर लिया है कमेंट करके बता दो फटाफट से क्या नजर आ गया, कितने स्टेट कवर करे हैं। तो टोटल हमने यहाँ पे सिक्स करे हैं। पहला कौन सा हो गया? पंजाब। ये देखो पंजाब से शुरू हुआ, फिर यहाँ पर आपका दूसरा स्टेट हो गया हरियाणा, ठीक है, हरियाणा को कवर करते हुए निकला ये कहाँ से, खुर्जा आ गया। खुर्जा में आपका ये यूपी है, ठीक है, यूपी में ये किससे मिल गया, वेस्टर्न वाले कॉरिडोर से मिलता हुआ फिर आगे चला आया, बढ़िया एकदम मस्ती में इसको मिला बिहार, ठीक है, बिहार से होता हुआ ये फिर आगे चला आया, तो इसको देखो क्या मिल गया, ये बिहार की टेरिटरी से यहाँ पे एंटर कर गया, ये किसकी टेरिटरी आ गई, अब झारखंड की आ गई। फिर ये चला आया कहाँ पर, तो ये वेस्ट बंगाल में। कितने स्टेट हो गए, वन टू थ्री फोर आपका उत्तर प्रदेश, फिफ्थ आपका हरियाणा और सिक्स्थ नंबर का पंजाब। तो टोटल कितने स्टेट को कवर करता है अगर मैं आपसे पूछूं ईस्टर्न कॉरिडोर, तो सिक्स स्टेट को जो है ये कवर करता है। बात समझ में आ गई। अब यहाँ पर अगर आपसे question ये पूछ लिया जाए कि सबसे ज्यादा सबसे ज़्यादा जो ईस्टर्न कॉरिडोर है वो कौन से स्टेट में बना हुआ है? तो ये आपका यूपी में बना हुआ है। कहाँ पर बना हुआ है? यूपी में बना हुआ है। और इसी वजह से मैंने आपको कल एक चीज़ बताई थी कि पूरा का पूरा जो ऑपरेटिंग ऑपरेशन आपका सेंटर है वो कहाँ पर है? यूपी के ही यहाँ पे प्रयागराज में बनाया गया है। कहाँ पर बनाया गया है ये? इसलिए यूपी के प्रयागराज में, क्योंकि अगर मैं आपसे यूपी यूपी की बात करूँ ना तो ये 1058 किलोमीटर का रास्ता कवर करता है यूपी यूपी से। और इसकी टोटल जो लेंथ है ना ईस्टर्न कॉरिडोर की, ये आपको पता है कितनी है? ईस्टर्न कॉरिडोर पूरा का पूरा है आपका 1856 किलोमीटर का। तो समझ रहे हो, 1856 किलोमीटर में से 1058 किलोमीटर तो ये यूपी को ही कवर कर लेता है, यूपी यूपी में आपका रहता है, है ना। तो बात समझ गए सभी लोग? यहाँ तक सारी की सारी बातें आई होप कि आपको क्लियर हो गई होंगी। अब देखो आगे चलते हैं इसके बारे में और यहाँ पर महत्वपूर्ण चीज़ें हम यहाँ पर देखेंगे। तो ये देखो आपका अब ये पुराना वाला अपना आ गया जिस पे हम फैमिलियर थे, ये लुधियाना है, ये आपका डंकूनी है। यहाँ पर मैंने बता दिया लुधियाना से लेकर के खुर्जा तक क्या है भाई, सिंगल लाइन है ये आपका, ठीक है। फिर आगे डबल लाइन चली हुई है, ऐसी बात नहीं है, ठीक है, आगे आपका पूरा डबल लाइन है। तो अब देखो अगर अब उसने आपसे पूछ लिया कि भाई ईस्टर्न कॉरिडोर में कितने किलोमीटर का एरिया है जो कि आपका सिंगल लाइन है, तो ये तो आपको पता चल गया कि भाई लुधियाना से लेकर के खुर्जा वाला एरिया है, बट वो है एरिया कितने किलोमीटर का, ये लुधियाना का, ये लुधियाना है और फिर आपका खुर्जा है, ठीक है। तो वो आप किलोमीटर नोट डाउन कर लो, 447 किलोमीटर का जो एरिया है वो आपका कैसा है, सिंगल लाइन है। कैसा है, सिंगल लाइन है, ठीक है। चलो मैंने आपको अब कल एक चीज़ और बताई थी करंट अफेयर से कि इस वाले जो ईस्टर्न, जैसे अभी वेस्टर्न कॉरिडोर में आपका थोड़ा सा 306 किलोमीटर का हिस्सा ऑपरेशनल है, तो यहाँ पर ईस्टर्न कॉरिडोर में भी कुछ हिस्सा अभी ऑपरेशनल है, इसको भी पीएम मोदी ने जो है इनॉग्रेट किया था। तो कौन सा वाला हिस्सा है, तो ये है आपका न्यू खुर्जा से लेकर के न्यू खुर्जा से लेकर के न्यू भावपुरा, ठीक है, न्यू खुर्जा से लेकर के न्यू भावपुरा वाला जो आपका बीच का एरिया है, ये रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया, यानी कि यहाँ पर अभी जो मालगाड़ियां हैं काम कर रही हैं। तो ये आपका कब इनॉग्रेट किया गया, ये ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर 2020 को पीएम मोदी के द्वारा इसको इनॉग्रेट किया गया था। क्लियर है। अब हम जरा इसको देख लेते हैं भाई, ये न्यू खुर्जा से लेकर के न्यू भावपुरा वाला एरिया है कहाँ पर। तो देखो ध्यान से, ये मैंने दिखाया आपको खुर्जा। देखो न्यू का मतलब क्या है, मैंने आपको बताया अभी ऊपर ही कि बेसिकली जो पैसेंजर ट्रेन का स्टेशन है उसके पैरेलल में बना रहे हैं, तो ये अगर खुर्जा है तो जो अपना कॉरिडोर वाला यहाँ पे स्टेशन बनेगा उसको हम न्यू खुर्जा बोल देंगे, ठीक है। क्यों हम यहाँ पे फालतू में ज़्यादा अलग अलग नाम रखेंगे, है ना। तो ये चीज़ है। अब देखो यहाँ पे ये आपका न्यू खुर्जा हो गया, फिर न्यू खुर्जा से लेके भावपुर, ये भावपुर देख रहे हो ना, भावपुर, ये भावपुर कानपुर के पास पड़ता है। तो ये वाला जो एरिया है अभी ऑपरेशनल है। देखो दो बातें मैंने इस रूट के बारे में बताई हैं। पहली बात तो ये सिंगल कहाँ तक है, तो लुधियाना से तो ये सिंगल ट्रैक है। सिंगल ट्रैक कहाँ से, लुधियाना से लेके खुर्जा तक। और ऑपरेशनल कितना है, खुर्जा से लेकर के भावपुर तक। और ये पूरा लास्ट कहाँ पर होता है इसका, डंकूना वेस्ट बंगाल में, जो कि कलकत्ता हावड़ा के पास है। समझ गए? पूरा का पूरा रूट आपके दिमाग में छप गया कि नहीं छप गया? अब यहाँ से कोई क्वेश्चन आएगा निकाल दोगे क्या, बताओ फटाफट से निकाल दोगे क्या? हाँ जी चलो।
अगले question पे आते हैं। अच्छा एक चीज और यहाँ पर देखना कि ये जो खुर्जा से लेकर के मैंने बताया, खुर्जा से लेकर के आपका खुर्जा में ये जुड़ा हुआ है, किससे जुड़ा हुआ है ये आपका खुर्जा से बताओ? ये खुर्जा में आपका दादरी से जुड़ा हुआ है। तो खुर्जा और दादरी आपस में ना, आपको ना एक चीज दिखाता हूँ थोड़ा सा, ये चीज भी आपको पता होनी चाहिए, क्यों ही छोड़ो, है ना, कुछ भी छोड़ना नहीं है। जैसे लेटस से ये मैंने आपसे बोला, ये यहाँ पर है खुर्जा, यहाँ पर है दादरी, ये इसका पूरा रूट है, ये दादरी वाला, ये वेस्टर्न कॉरिडोर का रूट है, ठीक है। तो ये दोनों आपस में बेसिकली मिले कैसे हैं, तो इसके बीच में ना एक 46 किलोमीटर का कॉरिडोर जो है अलग से बनाया गया है, ठीक है। यानी कि एक 46 किलोमीटर का कॉरिडोर क्या, ये एक ब्रांच समझ लो इसे, ठीक है। 46 किलोमीटर की एक ब्रांच है जो कि किस किस को जोड़ती है, तो दादरी को किससे जोड़ देती है, खुर्जा से जोड़ देती है। यानी कि वेस्टर्न कॉरिडोर, मैंने आपको क्या बोला, वेस्टर्न कॉरिडोर ईस्टर्न कॉरिडोर से कहां पर मिलता है, खुर्जा में मिलता है। तो ये किस वजह से मिलता है, 46 किलोमीटर की यहाँ पे ब्रांच जुड़ी हुई है। समझ गए ये वाली चीज भी आप लोग, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? ये ऐसा नहीं है कि बिल्कुल इस तरीके से मिले हुए हों, यहाँ पे ये थोड़ा सा एक ब्रांच का हिस्सा निकला है 46 किलोमीटर का, इस तरीके से ये आपस में मिले हैं। ये आपका वेस्टर्न कॉरिडोर है और ये आपका ईस्टर्न कॉरिडोर है। समझ में आया कि नहीं आया? फटाफट से हाँ बोल दो, ठीक है ना। चलो अब आगे देखते हैं इसके बारे में आपकी क्या इंपॉर्टेंट बातें हैं, जो कि मुझे आपको और दो चार बातें बतानी थी, है ना। हाँ क्लियर है सभी को? फटाफट से हाँ बोलते जाना है, बढ़िया। चलो एक चीज यहाँ पर आप ये भी देखते जाओ चलते चलते कि ये जो आपका एरिया बनाया गया है कितने किलोमीटर का है, 351 किलोमीटर का है, खुर्जा से लेके भावपुर का, जो कि आपका ऑपरेशनल है अभी। कितने किलोमीटर का है, 351 किलोमीटर का है। ये चीज भी थोड़ी सी ध्यान में रख लेना, इससे ज्यादा question बाहर जा ही नहीं सकता कैसे भी, हाथ पैर मार के ये एग्जाम वाले भी फिर डर जाएंगे आपसे अगर आप इस तरीके से पढ़ोगे। अब ये किसने प्रोजेक्ट कॉन्ट्रैक्टर कौन है, तो टाटा प्रोजेक्ट्स हैं, ठीक है, जिसने कि ये वाला रूट बनाया हुआ है। क्योंकि ये खुल गया है इसलिए मैं इसके ऊपर थोड़ा सा स्ट्रेस दे रहा हूँ, ठीक है। कंप्लीशन डेट इसकी दिसंबर 2020 थी, लेकिन ये फाइनली आपका, और ये इनॉग्रेट भी हो गया, ठीक है, ट्वेंटी फिफ्थ को इनॉग्रेट भी हो गया, अपना कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। क्लियर है, ये सब आपको समझ में आ गया? फटाफट से हाँ बोलो। और ये बाकी के सारे जो आपके एरियाज हैं ये तो अंडर कंस्ट्रक्शन अभी चल रहे हैं। लुधियाना से खुर्जा वाला भी कंस्ट्रक्शन में चल रहा है, जो कि ये जो पूरा एरिया है ना जो सिंगल ट्रैक पे जा रहा है, ये पूरा फोर सिक्सटी सेवन किलोमीटर का है वैसे, ठीक है। ये थ्री सिक्सटी फाइव नहीं है, फोर सिक्सटी सेवन होगा, फोर हंड्रेड के आसपास। क्लियर हो गया? चलो अब ये सारी की सारी बातें हो गई। अब मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर जो आपका ऑपरेशन कंट्रोल सेंटर बना हुआ है ना उसके बारे में दो चार बातें बताता हूँ जो और एक्स्ट्रा पूछ सकता है, उसके बाहर फिर कुछ नहीं पूछने को रहेगा उसके पास, ठीक है। एग्जामिनर जो है आपका, क्या बता रहा हूं मैं अभी आपको, ओसीसी। ओसीसी क्या हो गया, जो ऑपरेशनल कंट्रोल सेंटर है। यानी कि मैंने आपको ये तो बता दिया वेस्टर्न वाला हमारा बना हुआ है, ईस्टर्न वाला बना हुआ है, ये बीच में थोड़ा सा 46 वाला वो ऐसा है।
अब बात हो रही है ऑपरेशनल कंट्रोल सेंटर की। ऑपरेशनल कंट्रोल सेंटर जो है ये बेसिकली, अब पहली बात, ये तो मैंने आपको सब कुछ तो बता दिया कहाँ पे कैसा है, बस दो बातें बता रहा हूँ कि ये कितने किलोमीटर में फैला हुआ है। तो ये बेसिकली 4.2 एकड़ में फैला हुआ है, तो बहुत बड़ा यार, ये ना 5 स्टार कंट्रोल सेंटर है एंड आई थिंक इससे बड़ा कंट्रोल सेंटर इंडिया में है भी नहीं, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा है, बहुत ही गजब का है और 4.2 एकड़ में पूरा ये फैला हुआ है। और अगर अभी बात करी जाए तो कितने लोग इसमें काम कर रहे हैं, तो 150 लोग जो है अकेले इस ऑपरेशनल सेंटर में काम कर रहे हैं। क्लियर है? तो अगर आपसे स्ट्रेंथ की बात करी जाए कितनी स्ट्रेंथ है, तो 150 की है। बाकी एरिया ही आपसे पूछा जाएगा और मेनली यही पूछा जाएगा कहाँ पर है, तो भाई प्रयागराज में है, ठीक है। अब ये किसने बनाया है, क्योंकि ये बहुत बड़ा आलीशान सा बना हुआ है 5 स्टार, तो किसने बनवाया, किसने बनाया है उस कंपनी का नाम भी ध्यान में रख लो। तो एल्स्टॉम कंपनी ने जो है इसको बनाया हुआ है। बाकी और कुछ भी ध्यान में नहीं रखना, सब कुछ माइंड में क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। अब आप ना बिल्कुल बैठे बैठे सोते सोते भी ना खुद से ही बना दोगे कि ये वेस्टर्न कॉरिडोर निकला है, ये 46 का है, यहाँ से ईस्टर्न कॉरिडोर निकला है, ये लुधियाना से शुरू होता है, ये जाकर के वेस्ट बंगाल में खत्म होता है, ये यहाँ पर कहाँ खत्म होता है, नवी मुंबई में, नवी मुंबई में कौन सा स्टेशन है, जेपीएनएल करके कुछ है, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी कहानी क्लियर है कि नहीं है माइंड में, समझ में आता जा रहा है तो शेयर जरूर करना, ठीक है। और आप लोग मतलब जितना ज्यादा लाइक शेयर करते हो उतना ही तो मुझे स्ट्रेंथ आएगी। चलो खैर, अब यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ जो इलेक्ट्रीफाई किया गया है ना उसको हम बेसिकली क्या बोलते हैं। तो ये देखो, ये जो है आपका, ये किस तरीके से चलेगा, ये जो आपका हिस्सा है ना, ये देख रहे हो, ये इलेक्ट्रीफाई, ये जो बिजली यहाँ से लेता है, बिजली का ये तार चला गया और फिर एक ये मशीन सी लगी दिख रही है ना आपको मेट्रो ट्रेन के ऊपर, आपने अगर कभी मेट्रो ट्रेन से, अ, सफर किया हुआ है तो उसमें आपने देखा होगा इस तरीके से एक मशीन टाइप की मतलब कुछ लगा रहता है, इसको क्या बोलते हैं, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए इसको क्या बोलते हैं। तो इसको बोला जाता है पेंटोग्राफ, ठीक है। क्या बोला जाता है इसको? पेंटोग्राफ बोला जाता है। और ये जो पूरा का पूरा सिस्टम बना हुआ है, ये इस पूरे सिस्टम को क्या बोलते हैं हम? इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम, ठीक है। ये पूरा का पूरा इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम कहलाता है, ठीक है। तो ये चीज भी आपको थोड़ी सी पता होनी चाहिए कि फुली इलेक्ट्रीफाइड का मतलब क्या होता है। उसमें एक तो आपका ये पेंटोग्राफ लगा रहेगा और फिर यहाँ से ये क्या करेगा, बिजली वगैरह को लेता रहेगा, पूरा का पूरा सिस्टम इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन सिस्टम कहलाएगा। ये चीज क्लियर हो पा रही है क्या सभी को? फटाफट से हाँ बोल दो, क्योंकि एक तरीके से हम पूरे के पूरा यहाँ पर क्या करने वाले हैं, अपना बहुत फ्यूल बचाएँगे, पूरा इलेक्ट्रिक सिस्टम करेंगे, तो आपको चीजें तो पता होंगी भाई इसको हम बोलते क्या है, है ना। चलो अब मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, जैसा कि मैंने आपसे बोला था ईस्टर्न कॉरिडोर पढ़ेंगे, वेस्टर्न कॉरिडोर पढ़ेंगे, फिर उनके बीच में जो डिफरेंसेस हैं, जो उनके बीच से डिफरेंस के बीच के क्वेश्चंस आ सकते हैं, जो इंपॉर्टेंट टेक्निकल क्वेश्चंस बन सकते हैं, वो और देखेंगे। फिर मैं आपको आगे बताता हूँ क्या करना है, ठीक है। चलो आपसे यहाँ पर सबसे पहला question पूछा जाएगा कि जो रोरो सर्विसेज हैं, कौन सी हैं भाई? जो रोरो सर्विसेज हैं वो कौन से कॉरिडोर पर आपकी लगाई जा सकती हैं, ईस्टर्न कॉरिडोर पे या फिर वेस्टर्न कॉरिडोर पे? तो भाई ईस्टर्न कॉरिडोर पे जो है आपकी रोरो सर्विसेज काम नहीं कर पाएंगी, क्योंकि ईस्टर्न कॉरिडोर पे जो हाइट है वो 5.1 की है। क्लियर है? कितनी हाइट है भाई? 5.1 मीटर की है। क्लियर है? 5.1 मीटर की। जबकि जो रोरो सर्विसेज है वो 7.1 मीटर के जो ट्रैक हैं उन पर काम कर पाएगी, यानी वन सेवन पॉइंट वन मीटर जो ऊपर है वायर, तो यहाँ पर बेसिकली ये वेस्टर्न कॉरिडोर में अवेलेबल है। तो वेस्टर्न कॉरिडोर में जो है आपका रोरो सर्विसेज काम कर रही हैं। और अगर मैं आपसे बात करूं, ये question और पूछा जाएगा आपसे कि फिलहाल एज ऑफ नाउ इंडिया में कौन सा ऐसा सिंगल जोन है जो कि रोरो सर्विसेज को दे रहा है, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है कि जो कोंकण रेलवेज है, क्या है? कोंकण रेलवेज है, Konkan railways, wait a second, Konkan railways ये अकेला ऐसा रेलवे सिस्टम है जो कि क्या कर रहा है, रोरो सर्विसेज को दे रहा है। अकेला ऐसा जोन है इंडिया में जो रोरो सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, क्योंकि ये जो है वेस्टर्न कॉरिडोर के रास्ते में पड़ता है। क्लियर है? तो ये बात आपको समझ में आई क्या? क्लियर हो गई ये चीज? चलो अब यहाँ पर अगर आपसे पूछ ले कि ईस्टर्न कॉरिडोर में कितनी है हाइट, तो 5.1 की है, वेस्टर्न में 7.1 की है। अब मैं आपको दो चार बातें और बता रहा हूँ, दोनों कॉरिडोर यानी कि जो ये आपका बेसिकली, अ, जो अपने डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर हैं, इनसे दो चार question और बनते हैं इंपॉर्टेंट, वो भी मैं आपको वन पॉइंटर के रूप में बताता हूँ फटाफट से, ठीक है। चलो अब देखो, अगर आपसे question पूछ ले कि यहाँ पर जो फ्रेट ट्रेन चलने वाली है, यानी फ्रेट ट्रेन समझते हो सभी लोग क्या होती हैं भाई, फ्रेट ट्रेन मालगाड़ियां होती हैं। तो इन फ्रेट ट्रेन की जो लेंथ है, क्या पूछा जा रहा है, इन फ्रेट ट्रेन की जो लेंथ है वो कितनी है, तो इनकी लेंथ तो है 1.5 किलोमीटर। कल एक दो बच्चों को ये डाउट आया था, मैंने आपसे कल क्या बोला था कि जो ये फ्रेट ट्रेन है इनका प्लेटफॉर्म जो बनने वाला है ना, वो प्लेटफॉर्म बनेगा 2 किलोमीटर का, और ये जो फ्रेट ट्रेन है ये होगी 1.5 किलोमीटर की। जबकि अभी जो अपने आप स्टैंडर्ड, अ, प्लेटफॉर्म है, जो स्टैंडर्ड है ना, नॉर्मल है, वो 700 मीटर के ही है बस, और हम अभी फ्रेट ट्रेन के लिए बनाने वाले हैं 2 किलोमीटर का, तो समझ रहे हो, और ट्रेन की लेंथ होगी 1.5 किलोमीटर, कोई डाउट नहीं रहना चाहिए इसमें, ठीक है। तो आप लोगों के ऐसा नहीं है, मैं कमेंट सारे देखता हूँ, आपको अगर पता भी होगा मैं कितने कमेंट्स के तो रिप्लाई करता हूँ, ठीक है। मतलब मैंने अभी तक अराउंड एक दो दिन में ही आपके आई थिंक 500 टू 600 कमेंट्स के आंसर दिए हुए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है कि आप लोग अपने कमेंट्स डाल दिया करो, डाउट मैं देखता रहता हूँ, कोई ऐसी बात नहीं है। बाकी अगर आपसे पूछ लिया जाए कि बेसिकली कितने टन का यहाँ पर माल उठाएंगी ये फ्रेट ट्रेन्स, तो 30,000 टन्स का जो है ये माल उठा सकती हैं। लेकिन अगर आपसे पूछ ले, ये नॉर्मल है, अगर आपसे पूछ ले मैक्सिमम कितने टन का उठा सकती हैं, तो मैक्सिमम है इनके पास 15,000 टन्स उठाने की क्षमता। क्लियर है? अगर आपसे पूछ ले कि कितने कंटेनर यहाँ पर मैक्सिमम कितने कंटेनर रखे जा सकते हैं, तो मैक्सिमम जो है आपके 400 कंटेनर एक फ्रेट ट्रेन कैरी करके जा सकती है। कितने? 400 कंटेनर्स।
समझ में आ रही है बात? तो 400 कंटेनर ये वर्ल्ड का ऐसा सबसे पहली ट्रेन होगी। और समझ में आ रहा है, वर्ल्ड में ऐसा कोई भी फ्रेट ट्रेन नहीं है जो कि 400 कंटेनर की जिसके अंदर कैपेसिटी हो। चलो अब अगर आपसे पूछ लिया जाए यहाँ पर जो फ्रेट ट्रेन चलने वाली हैं इनकी मैक्सिमम स्पीड कितनी होगी? यहाँ पर चलने वाली फ्रेट ट्रेन की जो है मैक्सिमम स्पीड, मैक्सिमम स्पीड इसकी होगी 100 किलोमीटर पर आवर की। और अगर आपसे पूछ लिया जाए नॉर्मली कितने पर चलेंगी, तो नॉर्मली ऑपरेट करेंगी ये 75 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। मैक्सिमम कितनी चल सकती हैं? 100 चल सकती हैं। समझ में आ रहा, कोई डाउट नहीं रहना चाहिए, क्लियर है? चलो अब यहाँ पर एक और question बनेगा आपका इसी से, आ, थोड़ा सा नीचे आते हैं इसके, और देखो एक और question आपका अब क्या बनेगा, कलर को थोड़ा सा चेंज करते हैं, ये लो भाई ब्लैक कलर से देखेंगे। अब देखो यहाँ पर अगर आपसे पूछ लिया जाए कि कितने यहाँ जो इलेक्ट्रोमोटिव हैं, यानी कि जो आपके लोकोमोटिव होते हैं, लोकोमोटिव इंजन होता है ना जो, तो कितने लोकोमोटिव इंजन यहाँ पर लॉन्च किए जा रहे हैं यहाँ पर चलने के लिए, तो 800 यानी कि 800। कैसे? इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव, ठीक है, कैसे भाई? इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव जिनकी जो हॉर्स पावर है वो कितनी होगी, वो होगी 12,000 हॉर्स पावर। 12,000 हॉर्स पावर के जो इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव्स हैं वो लॉन्च किए जा रहे हैं। समझ रहे हो कितनी ज्यादा यहाँ पर, ये दुनिया में ऐसा इतने हॉर्स पावर का कोई ऐसा लोकोमोटिव इंजन नहीं है किसी भी फ्रेट ट्रेन का। क्लियर है? तो ये भी वर्ल्ड में सबसे पहला है। अरे समझ में आ गई क्या इतनी सी बात? बोलो हाँ फटाफट से। क्लियर है? बाकी की सारी चीज़ें जो हैं वो मैं आपको कल के लेक्चर में बता चुका हूँ कि कोई भी ये आपकी रुकेगी नहीं, अंडर पास इसके लिए बनाए गए हैं, ब्रिजेस बनाए गए हैं, तो वो सब बातें मैंने आपको ऑलरेडी क्लियर कर दी हैं। तो ये आपका पूरा का पूरा प्रोग्राम खत्म हो गया आज का ईस्टर्न और वेस्टर्न कॉरिडोर का। और यहाँ से जो आपके इन कॉरिडोर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, फ्रेट जो आपकी ट्रेन्स हो गई इसके क्वेश्चंस जो बन सकते हैं वो मैंने करा दिए हैं। इनको आप रिवाइज करो, नोट्स बना लो। देखो बिना नोट्स के कुछ नहीं होना अगर आप आपके खुद से नोट्स नहीं बना पा रहे हो। अगर ये भी नहीं कर पा रहे हो अपने exam के लिए तो और क्या करोगे? हाँ, थोड़ी सी मेहनत करनी चाहिए आप लोगों को। मैं थोड़ा सा बीच बीच में चिल्लाता रहूँगा, ऐसी बात नहीं है, थोड़ी सी इसमें टेंशन नहीं लेनी, क्योंकि अगर अभी मेहनत नहीं करोगे ना तो आप कैसे, आपको लग रहा है कि आप थोड़ी सी मेहनत नहीं करना चाह रहे हो और आपका exam निकल जाए। मेहनत करनी पड़ती है हर चीज़ के लिए, हर चीज़ का एक ही सॉल्यूशन होता है मेहनत, कोई बैठे बैठे किसी का नहीं निकलता कुछ भी। चलो खैर, और दूसरी बात यहाँ पर मैं आपसे क्या बोल रहा हूँ कि आ, हाँ, अब हम अगली क्लास में देखो अगली क्लास में क्या होने वाला है उसके बारे में इन्फॉर्मेशन मैं आपको टेलीग्राम पे ही दूंगा, ठीक है, टेलीग्राम पे, और आपको रात में कुछ शॉर्ट वीडियो बता दूंगा क्या करने वाले हैं नेक्स्ट क्लास में। तो फिर मिलते हैं कल की क्लास में इलेवन ए एम को, या फिर जो भी टाइमिंग होगी, ठीक है, वो आपको मैं टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करता हूँ, तो वो देख लेना, ठीक है। बाकी कुछ डाउट हो तो नीचे कमेंट करके पूछो, डाउट्स आपके मैं दूर कर रहा हूँ, इतनी मेहनत करके मैं आपको सारी चीज़ें करा रहा हूँ तब भी आपसे नहीं पढ़ा जा रहा। हाँ चलो पढ़ाई करो अच्छे से सब लोग। यहीं पर सेशन को एंड करूंगा। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.